दोस्तों नमस्कार। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आज मुझे आप सभी के सामने मौका दिया गया बोलने का। तो मैं इस मिशन में हूँ पिछले तेईस चौबीस साल से अपनी पत्नी के साथ, पूरे परिवार के साथ हम काम कर रहे हैं। थोड़ा मैं बताना चाहूँगा आपको अपने बारे में। मैं बेसिकली एक थिएटर एक्टर हूँ, टीवी सीरियल एक्टर हूँ और पिछले तीस सालों से ज़्यादा हो गए मैं बॉम्बे में रहता हूँ। मेरी वाइफ जो है ओएनजीसी में जॉब करती हैं। She is senior HR head and she is certified nutritionist from California. हमारे दो बच्चे हैं, दोनों सिंगिंग में हैं, दोनों की शादियाँ हो गई हैं और हम लोग एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं पिछले तेईस सालों से, एक मिशन पे हैं। मुझे नहीं मालूम था कि ये बिज़नेस कितना बड़ा है। मुझे किसी ने इनवाइट किया था एक मीटिंग में, मंदाकिनी जो एक्ट्रेस हैं, उन्होंने मुझे, उनके जीजा जी ने मुझे इनवाइट किया था और मैं एक मीटिंग में गया जहाँ मैंने ये कंसेप्ट देखा। मैं बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं था कि मैं कोई बिज़नेस करूँगा, चूँकि मेरा पैशन था कि मैं, मुझे एक्टर बनना है और मैं श्री अमिताभ बच्चन साहब के नाम एक चिट्ठी लेकर एक्टर बनने मुंबई आया था 87 में। मैंने बम्बई में बहुत स्ट्रगल किया और स्ट्रगल के दौरान लगभग दस साल बाद मुझे 98 में जब मेरी फ़िल्म सरफरोश रिलीज़ हो चुकी थी और मैं बहुत बिज़ी था, मेरे काफ़ी टीवी सीरियल चल रहे थे टीवी पर और उस दौरान मुझे मिस्टर सईम झा ने इनवाइट किया एक कंसेप्ट देखने के लिए और मैं वहाँ गया। जब मैंने इस कंसेप्ट को देखा तो मुझे एक चीज़ अच्छी लगी कि इसमें दूसरों की भलाई होती है, दूसरों की सेवा का काम है। अगर आप लोगों को मदद करेंगे तो आपको बहुत पैसा आएगा। तो मदद करने वाली जो बात थी, मेरे फादर ने मुझे बचपन से एक चीज़ सिखाई थी कि नेकी कर कुएँ में डाल, कि दूसरों के काम आओ। तो मुझे ये कंसेप्ट अच्छा लगा कि चलो देखते हैं क्या है। मुझे ये नहीं मालूम था कि मैं बहुत बड़ा बिजनेस करूँगा कुछ या इस, इसके बारे में, बट ये था कि चलो लोगों की मदद करने का काम है, करते हैं। पर मैं उस दौरान एक शख्सियत से मिला जिनका नाम है सुधा कपूर। वो एक स्पिरिचुअल लेडी हैं, तो उनके जो हस्बैंड थे वो बिल्डर थे और उन्होंने मुझे इस कंसेप्ट के बारे में जब बताया तो उन्होंने ये कहा कि पंकज, ये जो कंसेप्ट है ये दुनिया में एक ऐसा अनोखा कंसेप्ट है जहाँ पर झूठ नहीं बोलना है और लोगों की मदद करनी है।
और आप बहुत सारे लोगों के जीवन में परिवर्तन कर सकते हैं इस कंसेप्ट के थ्रू। और धीरे धीरे हमने स्टार्ट किया इसको और आज हम लोग पिछले 24 सालों से एमवे बिज़नेस में हमारा बहुत बड़ा लेवल है भारत में। हम लोग इंडिया में काफ़ी अच्छा लेवल रखते हैं और आज हमारा लगभग 100 करोड़ के आसपास टर्नओवर है। आज हमारी टीम में लाखों लोग हैं। तो हम लोगों को आज इस कंसेप्ट के ज़रिए मदद कर पा रहे हैं। देखिए, आज रोज़गार नहीं है लोगों के पास में, लोग बेरोज़गार हैं। सत्रह करोड़ लोग बेरोज़गार हो गए हैं। आफ्टर कोविड ऐसी सिचुएशन है कि लोगों पर पाँच हज़ार की नौकरी भी नहीं है बहुत सारे घरों में। तो हम लोगों को रोज़गार दे पा रहे हैं। यहाँ एक ऐसा कंसेप्ट है कि आप छः से बारह महीने में एक पचास से साठ हज़ार की इनकम हम लोग सिखाते हैं जनरेट करना और दो से तीन साल में हम लोग दो लाख से लेकर और चार लाख रुपए की इनकम पर मंथ सिखाते हैं। तो हम लोगों को रोज़गार दे रहे हैं। लोग बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने हमारे साथ ये बिज़नेस किया और वो आज बहुत अच्छे लेवल पे हैं। उसमें सब तरह के लोग हैं, स्टूडेंट्स हैं, इंजीनियर हैं, हाउस वाइफ्स हैं, तो सब तरह के लोग काम कर रहे हैं। तो आज के समय में जहाँ नौकरी नहीं है, लोगों के पास में बिज़नेस करने के लिए पैसा नहीं है, कोविड सिचुएशन ऐसी है कि लोग डरे हुए हैं, घर से बाहर निकलना नहीं चाहते, ऐसे में अगर वर्क फ्रॉम होम एक घर से बिजनेस ऑपरेट होता है बिना कुछ लागत की लागत लगाए, जिसमें इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो सबसे अच्छी बात है। बहुत सारी लेडीज़ ऐसी हैं जो घर के अंदर बैठी हैं, जो काम नहीं कर रही हैं, या वो काम तो करना चाहती हैं पर उनके पास साधन नहीं है, उनके पास पैसा नहीं है, गांव-गांव के अंदर वो बैठी हुई हैं, उनके पास में बहुत सारी सुविधाएँ नहीं हैं। तो आज ये जो कंसेप्ट है, घर बैठकर कोई भी लेडीज़ या कोई भी आदमी अपने घर से ऑपरेट कर सकता है। छोटा सा एक मोबाइल अगर आपके पास है तो आप मोबाइल से बहुत बड़ा बिजनेस कर सकते हैं। तो इसको समझना होगा। हमारे प्रोग्राम्स होते हैं जहां हम लोगों को बताते हैं, सिखाते हैं कैसे ये बिज़नेस किया जाता है। हम पूरी ट्रेनिंग देते हैं। तो हमारा पूरा एक ट्रेनिंग सिस्टम है। आज अमिता जी बहुत सारी लेडीज़ को एम्पावर कर रही हैं। गांव-गांव के अंदर हमारा बहुत बड़ा ग्रुप है। हम लोगों ने गांव में ज़्यादा काम किया है क्योंकि गांव में देखते हैं कि गांव में बहुत सारे लोग ऐसे हैं, किसान हैं, लेडीज़ ऐसी हैं जो कोई सिलाई मशीन चला रही है, कोई घर में अचार डाल रही है, कोई पापड़ बना रही है, उनके पास में कोई अच्छा बिजनेस नहीं है। तो हमने बहुत सारे लेडीज़ को अमिता जी ने हेल्प किया। आज के समय में बहुत सारी लेडीज़ बीमार हैं, उनको मालूम ही नहीं है कि उनके अंदर न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी है, तो उनको हमने हेल्थ के बारे में बताया। तो हमने गांव-गांव के अंदर जाकर हमने हेल्थ पर बहुत बड़ा काम किया। हमारा मिशन है कि मिशन हेल्दी फैमिलीज़, कि हम अच्छी फैमिलीज़ को हेल्दी कर सकें। आज कोविड के बाद में हर इंसान इम्यूनिटी की बात कर रहा है, लोगों की इम्यूनिटी नहीं है।
आज इम्यूनिटी सबसे बड़ा एक हथियार है कि अगर इम्यूनिटी आपके पास में नहीं है तो आप कभी भी किसी बीमारी के शिकार हो सकते हैं, कभी भी कोविड आपको दबोच सकता है। तो हम लोगों ने बहुत सारे लोगों को मदद किया कोविड में, उनकी जान बचाने में मदद किया। बहुत लोग बीमार थे, बिल्कुल ठीक हो गए, एक भी कैजुअलिटी नहीं हुई हमारे ग्रुप में कोविड में, क्योंकि हमने उनको न्यूट्रिशन के बारे में बताया और उनको अच्छे सप्लीमेंट्स बताए। आज बहुत सारे एल्डर लोग, एल्डरली पर्सन हैं जो साठ साल के, सत्तर साल के हैं, जो जॉब छोड़ चुके हैं या जॉब से रिटायर ले चुके हैं, घर बैठे हुए हैं। उनके पास में या तो वो टीवी देख रहे हैं या गली मोहल्लों में ताश खेल रहे हैं, दोस्तों से गपशप कर रहे हैं। हमने उनको टारगेट किया और उनको जब बताया कि आप इस उम्र में भी सिर्फ अपने घर बैठकर कुछ अच्छा काम कर सकते हैं और बीस पच्चीस हज़ार की इनकम कमा सकते हैं, तो बहुत सारे हमारे पास में ऐसे भी लोग हैं जो काफ़ी एजेड हैं और वो भी हमारे साथ काम कर रहे हैं। तो बच्चों के लिए आज बहुत अच्छी चीज़ है। बच्चे या तो नेटफ्लिक्स पे जाएंगे, फेसबुक पे जाएंगे, ट्विटर पे जाएंगे, इंस्टाग्राम पे जाएंगे और अपना समय वेस्ट कर रहे हैं। तो आज उनको दिशा देने वाला कोई नहीं है। तो हम उन बच्चों को गाइड कर रहे हैं कि आप अपने घर बैठकर एक अच्छी इनकम कमा सकते हैं। यहाँ संस्कार हैं, यहाँ बच्चा सही राह पर जाएगा, यहाँ पर कोच सिस्टम है, यहाँ कोच है जो आपको पढ़ा रहे हैं, एम बी ए हैं, डॉक्टर्स हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, एडवोकेट हैं, जजेस हैं, ये सब लोग एजुकेट कर रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे मिसालें हैं। आज हमारे टीम में कम से कम एक हज़ार से ज़्यादा बी टेक, एम टेक हैं बेंगलुरु में, तो वो सब हमारे साथ काम कर रहे हैं। तो दुनिया में एक ऐसा कंसेप्ट है ये, दुनिया में इतना सुंदर काम है ये कि जहाँ आप लोगों को हम मदद कर रहे हैं। आज के समय में जहाँ आदमी परेशान है, उसे पता ही नहीं है कि उसके आसपास क्या हो रहा है। हर इंसान चाहता है कि मैं अपना खुद का काम करूँ। मोदी जी भी कहते हैं कि आत्मनिर्भर बनो, ओके। तो इस तरह से बहुत सारे लोगों को हम लोग आत्मनिर्भर बना रहे हैं। जहाँ पैसा नहीं लग रहा है, सिर्फ आपका एफर्ट्स है, आपका ड्रीम होना चाहिए और आप काम करने को तैयार होने चाहिए। तो घर बैठकर इतना सुंदर कंसेप्ट हो नहीं सकता। हाँ, मैं और मेरी पत्नी अमिता जी, हमारी पूरी टीम पूरे इंडिया में लगी हुई है। आज हमारी टीम में ऐसे ऐसे लोग हैं, मैं, मैं मिसाल दूं तो आपको, जोधपुर के बहुत बड़े एडवोकेट जो जज बनने वाले हैं, वो हमारी टीम की जोधपुर की कमान संभाले हुए हैं। आज हमारे नागपुर के एक बहुत बड़े लीडर हैं जो अभी पूना में सेटल हो गए हैं, गजानन ठाकरे जी हैं, ओके, किरण ठाकरे, वो इंजीनियर हैं, बहुत बड़ा काम संभाले हुए हैं। ऐसे ही हमारे कलकत्ता में हैं अंजन गुप्ता जी हैं, जो एक यंग लड़का है, पच्चीस साल की एज में रिटायर हो गया है, आज हमारा कलकत्ता संभाल रहे हैं। हमारे जयपुर में हमारे एक लेडी हैं, ओके, भूमि, वो हमारा भूमि में लेडीज़ को संभाल रही हैं, वो पूरा जयपुर देख रहे हैं, ओके। अमित एंड अनीता अग्रवाल हमारे जयपुर में हैं, जो खुद बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, वो इस हमारे मिशन में हमारे साथ में हैं। इसी तरह से हमारे साथ दिल्ली में, ग्रेटर नोएडा में सिल्की अग्रवाल, बहुत बड़ा नाम है आज इंडिया में। एनएलपी ट्रेनर हैं, बच्चों की ट्रेनर हैं, काउंसलर हैं, लिखती हैं, बच्चों के लिए बहुत अच्छी अच्छी उनके वीडियोस बनाती हैं उनके करियर के बारे में। एक बहुत बड़ी हस्ती हैं और आज उनका एक इतना बड़ा नाम है। उन्होंने हमारे साथ में जब इस मिशन को देखा कि बच्चों के लिए काम करना है, लेडीज़ के लिए काम करना है, तो वो हमारे साथ काम कर रही हैं और बहुत अच्छा काम कर रही हैं। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं हमारे ग्रुप्स में। मैं किसका नाम लूँ? आज महेश एंड किरण दुबे हैं जो एक बिजनेसमैन थे और बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे, वो हमारे साथ एक मिशन पे काम कर रहे हैं। बहुत बड़ा बड़ा नाम है उनका। इसी तरह से आ, बहुत विजय प्रकाश गुप्ता मुंबई से हैं, वो एक बिजनेसमैन हैं, वो हमारे साथ में काम कर रहे हैं। एंड संजय उषा चौहान हैं जो गाज़ियाबाद से हैं और एक बहुत अच्छे जॉब में थे, इंजीनियर थे, उन्होंने जॉब छोड़ दिया इस मिशन के लिए, वो हमारे साथ काम कर रहे हैं। तो ऐसी तरह से हमारे साथ बहुत बड़ी टीम है पूरे इंडिया में। आज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस मिशन पे काम कर रहे हैं और जो हमारे मेंटोर हैं, जिनकी वजह से हम आज जो भी कुछ हैं उनकी बदौलत है। तो आज वो हमारे साथ में हमें अपना आशीर्वाद दिए हुए हैं और हम उनके साथ काम कर रहे हैं। तो मैं यही कहूँगा कि इस मिशन को देखिए, समझिए, हो सकता है कि आपकी ज़िंदगी बदल जाए इसमें, और हम, हमारे मेंटोर हमारे साथ हैं तो हम दुनिया जीत लेंगे। तो इस कंसेप्ट को समझिए, जिसने आपको ये ऑडियो भेजी है उनको पूछिए कि ये क्या कंसेप्ट है, वो आपको इसके बारे में डिटेल बताएंगे। तो मुझे इतनी बात करनी थी, आपने मुझे ध्यान से सुना, उसके लिए धन्यवाद। और हम आपके साथ हैं। हम उम्मीद करते हैं कि नया 2022 आपके लिए बहुत शुभ हो और आपके सारे ड्रीम पूरे हों। All the best, thank you.